हम लोग बात कर रहे हैं भौतिक भूगोल के बारे में और इसमें आप लोगों ने लास्ट क्लास में देखा होगा कि हम लोगों ने मौसम और जलवायु के बारे में विस्तार से चर्चा की थी। आज की इस क्लास में हमें वायुमंडल के संगठन के बारे में बात करनी है। अब आप लोग कहोगे कि वायुमंडल होता क्या है, तो पृथ्वी के चारों ओर घिरे हुए वायु के विस्तृत फैलाव को ही आप लोग वायुमंडल कहते हैं। या फिर आप लोग इस तरह से समझ सकते हैं, पृथ्वी के चारों ओर सैकड़ों किलोमीटर की मोटाई में लपेटने वाली गैसीय आवरण को आप लोग वायुमंडल कहते हैं। आप लोग स्थल मंडल के बारे में पढ़ते होंगे, देखिए ये स्थल मंडल हो गया और आप देखते हैं ये हिंद महासागर हो, प्रशांत महासागर हो, ये आपका जलमंडल हो गया और पृथ्वी के ऊपर जो क्षेत्र है उसे वायुमंडल आप लोग कहते हैं। और जब भी आप लोग किसी चैप्टर को आप लोग पढ़ रहे हो तो उनके शब्द की परिभाषा को आप लोग बड़े अच्छे तरीके से समझा करिएगा। वायुमंडल का संगठन यानी कि वायुमंडल मतलब आप देखिए पृथ्वी के ऊपर जो गैसीय आवरण है वो हो गया। संगठन का मतलब होता है जुड़ाव। क्या होता है? किन किन से बना हुआ है, एक समूह, यानी कि वायुमंडल में क्या क्या आप लोगों को कौन कौन सी गैसें देखने को मिलती हैं। यहां आप लोग देख लीजिए, ये आप देखिए क्षोभमंडल हो गया, समताप मंडल, मध्य मंडल, ताप मंडल और बाह्य मंडल, इन्हीं के बारे में हमें बात करनी है। यह आप देखते हैं सबसे ज्यादा नाइट्रोजन आप लोगों को N2 देखने को मिलती है वायुमंडल में, ये अठहत्तर दशमलव जीरो आठ प्रतिशत है। ऑक्सीजन दूसरे नंबर पर है वायुमंडल में, ये आप देखें बीस दशमलव पंचानवे परसेंट। आर्गन आप देखेंगे ए आर जीरो दशमलव तिरानवे परसेंट है। कार्बन डाइऑक्साइड आप देखते हैं, फिर उसके बाद आप देखें नियॉन हो गया, हेलियम, हीलियम हो गया, मीथेन हो गई, क्रिप्टॉन हो गई, ये आप लोगों को देखने को मिलेंगे जीरो दशमलव जीरो चार परसेंट। तो अगर हम लोग किताबी परिभाषा की इसमें बात करें तो वायुमंडल एक बहुस्तरीय गैसीय आवरण है जो पृथ्वी को चारों तरफ से आवरित किए हुए है, घेरे हुए है। और इसमें आप देखेंगे कि प्राकृतिक पर्यावरण एवं जीवमंडलीय परिस्थितिक तंत्र का एक महत्वपूर्ण संगठक है, क्योंकि जीवमंडल के सभी जीवधारियों के अस्तित्व के लिए इससे सभी आवश्यक गैसें, ऊष्मा और जल प्राप्त होता है। वायुमंडल पृथ्वी से उसके गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा संबद्ध है और वायुमंडल सूर्य से आने वाली विकिरण तरंगों को छानने का भी काम करता है। अगर आप देखें कि वायुमंडल में अगर आप सूर्य भगवान से आने वाली किरणें अगर ना रोकी जाए तो बहुत सारे रोग भी हो सकते हैं, हानिकारक किरणें भी आती हैं, तो उन्हें रोकने का काम भी करती हैं।
ओजोन परत के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। यह पराबैंगनी सौर के विकिरण तरंगों का अवशोषण कर लेता है और उन्हें इस प्रकार पृथ्वी की सतह तक पहुंचने से रोकता है और धरातल को अत्यधिक गर्म होने से भी बचाता है। सागर तल से आप देखेंगे 16 से उनतीस हजार किलोमीटर तक वायुमंडल की ऊंचाई का अनुमान किया गया है। कितना? 16 से उनतीस हजार किलोमीटर तक की वायुमंडल की ऊंचाई का अनुमान किया गया है। और वायुमंडल की भौतिक एवं रासायनिक प्रक्रियाएं, मौसम एवं जलवायु के तत्व, ऊष्मा, तापमान, वायुमंडल, वायुदाब, पवन आर्द्रता, मेघाच्छादन, वर्षा, वायुमंडलीय तूफान आदि ने जीवमंडल में पौधों और जंतुओं, मानव भी के उद्भव, विकास एवं वृद्धि को सदैव प्रभावित एवं नियंत्रित किया है। और जीवमंडल के आप देखेंगे, जीवमंडल के संगठनों, अजैविक और जैविक संगठन तथा वायुमंडल के संगठनों के संगठकों के मध्य पारस्परिक अंतरक्रियाएं होती हैं। और यद्यपि मौसम एवं जलवायु में प्राकृतिक कारणों से स्थानीय, प्रादेशिक और भूमंडलीय स्तरों पर मंद गति से सहज परिवर्तन होते रहते हैं, परंतु मनुष्य द्वारा द्वारा अब वायुमंडल के संगठन एवं संरचना मुख्य रूप से रासायनिक संरचना में त्वरित परिवर्तन होने से मौसम और जलवायु में त्वरित परिवर्तन की संभावना बलवती है, हो गई है। और याद रहे, मौलिक रूप में गैसीय संगठन के संदर्भ में वायुमंडल संतुलित अवस्था में था, परंतु मनुष्य के इच्छित या अनिच्छित प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष कार्यों द्वारा इस गैसीय आसन गैसीय संतुलन में परिवर्तन होने लगा है। हमारा ही योगदान है और उसी कारण आप देखते हैं जलवायु परिवर्तन देखने को मिलता है। मनुष्य के आर्थिक कार्यों द्वारा वायुमंडल के प्राकृतिक गैसीय संगठन में संगठन में किसी भी प्रकार के परिवर्तन द्वारा वायुमंडलीय संतुलन विक्षुब्ध हो जाता है और जिस कारण विभिन्न प्रकार की पर्यावरणीय समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। और यथा वायुमंडल प्रदूषण तथा वायुमंडल के रासायनिक संगठन में परिवर्तन, भूमंडलीय ताप वृद्धि तथा जलवायु परिवर्तन, जिस कारण पारिस्थितिकी संतुलन और पारिस्थितिकी तंत्र की स्थिरता में व्यवधान उत्पन्न हो जाता है। और इसलिए वायुमंडल की विशेषताएं एवं प्रक्रियाओं का अध्ययन न केवल महत्वपूर्ण हो गया है, अपितु आवश्यक भी हो गया है। और, और आप लोग सुनते रहते होंगे कि ओजोन परत को नुकसान हो रहा है, उसमें क्षरण हो रहा है। तो वायुमंडल की अगर हम लोग संगठन की बात करें तो पृथ्वी के चारों तरफ कई सौ किलोमीटर से हजारों किलोमीटर की मोटाई में व्याप्त गैसीय आवरण को आप लोग वायुमंडल कहते हैं। और पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के कारण ही यह वायुमंडल उसके साथ जुड़ाव रखता है। क्या रखता है? जुड़ाव टिका हुआ है। और वास्तव में पृथ्वी का वायुमंडल बहुस्तरीय गैसीय आवरण है जो पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल द्वारा पृथ्वी की सतह से संबद्ध है। और विभिन्न गैसों की यांत्रिक सम्मिश्रण को हवा कहते हैं। मूलतः वायुमंडल तीन आधारभूत तत्वों या संगठनों से मिलकर बना हुआ है। इसमें आपको गैस देखने को मिलता है, जल बाष्प देखने को मिलता है और एक आप देखेंगे एरोसॉल देखने को मिलता है। और मैं आप लोगों से हमेशा कहता हूं कि अगर आप लोग सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं, स्टेट PCS की तैयारी कर रहे हैं, तो आप लोग जरूर NCERT किताबें पढ़ लीजिए। अगर आप लोग NCERT किताबें पढ़े होंगे तो यह आप लोग और बेहतर तरीके से इन्हें समझ पाएंगे।
सबसे पहले अगर हम लोग वायुमंडल में जो गैसें हैं उनके बारे में बात करें तो दो प्रकार की गैसों द्वारा वायुमंडल की गैसीय रचना हुई है। एक आप देखेंगे स्थिर या स्थायी गैसें और दूसरा आप देखेंगे परिवर्तनशील गैसें। और वायुमंडलीय गैसों का अध्ययन 18वीं सदी में प्रारंभ हुआ, जबकि अठारह सत्रह सौ बावन में कार्बन डाइऑक्साइड गैस की खोज की गई और उसके अध्ययन का सिलसिला प्रारंभ हुआ। तदुपरांत रदरफोर्ड ने सत्रह सौ बहत्तर में गैसीय नाइट्रोजन की खोज की और इनका नाम, इसका नाम मैफिटिक ईयर दिया गया। ऑक्सीजन की सर्वप्रथम खोज और उसका अध्ययन जोसेफ प्रेस्टली ने द्वारा किया गया था और अंतिम गैस आर्गन की खोज 1874 में की गई थी। वर्तमान वायुमंडल की गैसीय संरचना में नाइट्रो, नाइट्रोजन सबसे ज्यादा अठहत्तर दशमलव एक प्रतिशत, फिर ऑक्सीजन आप देखेंगे बीस दशमलव नौ प्रतिशत का सर्वाधिक योगदान है। हो सकता है आप लोगों से डायरेक्ट ही क्वेश्चन पूछ ले, क्या पूछ लेगा कि सबसे ज्यादा वायुमंडल में कौन सी गैस पाई जाती है, तो नाइट्रोजन, दूसरे नंबर पर ऑक्सीजन, और जबकि आर्गन गैस का मात्र प्रतिशत कितना है, जीरो दशमलव नौ प्रतिशत है। और इस तरह स्पष्ट है कि वायुमंडल की गैसीय संगठन में गैसीय नाइट्रोजन और आणविक ऑक्सीजन और आर्गन का सम्मिलित योगदान निन्यानवे प्रतिशत है। वायुमंडलीय गैसों के सांद्रण को प्रति मिलियन पार्ट्स, प्रति बिलियन पार्ट्स और प्रतिशत आयतन में दर्शाया गया है। इसमें आप देखें स्थिर गैसें हैं, नाइट्रोजन ऑक्साइड और आर्गन प्रमुख स्थिर गैसें हैं जिनका वायुमंडल गैसीय संगठन में हिस्सा अठहत्तर दशमलव एक, बीस दशमलव नौ और जीरो दशमलव नौ प्रतिशत है। याद रहे 80 किलोमीटर की ऊंचाई तक निचले वायुमंडल में स्थिर या स्थायी गैसों का प्रतिशत स्थिर रहता है और वायुमंडलीय गैसों में नाइट्रोजन का सर्वाधिक प्रतिशत आपको देखने को मिलता है। यह अन्य गैसों के समान अधिक सक्रिय नहीं होती है नाइट्रोजन, परंतु यह अन्य गैसों के समान अधिक सक्रिय नहीं होती है। नाइट्रोजन की जीवमंडल में सभी जीवधारियों के लिए आवश्यक होती है क्योंकि यह एमिनो एसिड का आवश्यक अंश होता है और इसी से एमिनो एसिड प्रोटीन का निर्माण होता है। और नाइट्रोजन वायुमंडल में अधिकांशतः नाइट्रोजन के ऑक्साइड के रूप में पाई जाती है। ऑक्सीजन रासायनिक दृष्टि से अत्यधिक सक्रिय होती है क्योंकि यह जीवमंडल के अधिकांश तत्वों में आसानी से मिल जाती है। ऑक्सीजन जीवित पदार्थों में 70% एटम का निर्माण करती है और कार्बोहाइड्रेट, वसा, प्रोटीन के निर्माण में इसकी अहम भूमिका है। किसकी? ऑक्सीजन की। आणविक ऑक्सीजन O2 सामान्यतः निचले वायुमंडल में 60 से 60 किलोमीटर तक पाई जाती है। कितना? नीचे से आप देखेंगे 60 किलोमीटर, जबकि विघटित, विघटित ऑक्सीजन आणविक ऑक्सीजन परत के ऊपर 60 किलोमीटर से अधिक ऊंचाई पर पाई जाती है। ऑक्सीजन का निर्माण स्वपोषित स्थलीय हरे पौधे और सागरीय फाइटोप्लैंक्टन द्वारा प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया द्वारा किया जाता है और विभिन्न खनिज ऑक्साइड के न्यूनीकरण द्वारा भी कुछ ऑक्सीजन का जनन होता है। ऑक्सीजन का उपयोग मानव सहित जंतुओं द्वारा श्वसन, सांस लेने के लिए जीवाश्म ईंधन, कोयला, खनिज तेल, प्राकृतिक गैस, लकड़ी के जलाने में होता है।
अगर आप देखिए ऑक्सीजन ना हो तो कोयला जलेगा नहीं, खनिज तेल भी नहीं जलेंगे, प्राकृतिक गैसें भी नहीं जलेंगी, लकड़ी भी नहीं जलेगी। और भविष्य में वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड के सांद्रण में वृद्धि हो रही है, बढ़ोतरी हो रही है। फिर आप देखते हैं परिवर्तनीय गैसें होंगी, तो परिवर्तनशील गैसों में जलवाष्प आपको देखने को मिलेगा, carbon dioxide, ozone, hydrogen, helium, neon, xenon, केफ्टोन, केफ्टोन, methane आदि देखने को मिलेंगे। जलवाष्प का मौसम संबंधी अत्यधिक महत्व होता है क्योंकि वर्षण के रूप में ठोस रूप, हिमपात, ओला, उपल वृष्टि, पाला आदि तरल रूप, ओस, कोहरा, जलवासा, जलवर्षा आदि जलवाष्प की मात्रा पर निर्भर करता है। ओजोन, ओ थ्री को आप लोग ओजोन कहते हैं, को जीवन रक्षक गैस के नाम से भी आप लोग जानते हैं क्योंकि यह प्रवेशी सौरिक विकिरण तरंगों को छानती है, यानी कि जो हानिकारक किरणें होती हैं उन्हें छानने का काम करती हैं। पराबैंगनी किरणों को सोख लेती हैं और इस तरह ओजोन भूतल को अत्यधिक गर्म होने से बचाती हैं, गर्म होने से बचाती हैं और बहुत सारी जो हानिकारक किरणें होती हैं उन्हें भी रोकने का काम करते हैं इसके द्वारा। ठीक है, तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें। फिर आप देखेंगे इसमें ओजोन वास्तव में ऑक्सीजन की तीन एटम आइसोटोप होती है। ओ थ्री आप लोगों को दिखाई दे रहा है ना, ओजोन ऑक्सीजन का त्रि एटॉमिक रूप होती है और यह हल्की नीले रंग का उत्तेजक गैस है और इसकी गंध तीखी होती है। ओजोन एक प्रबल ऑक्सीकारी कारक है जो अधिक सांद्र हो जाने पर विस्फोट के साथ विघटित हो जाती है। क्या हो जाती है? विघटित हो जाती है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें। फिर आप देखेंगे कि याद रहे किसी न किसी मात्रा में, किसी न किसी मात्रा में ओजोन वायुमंडल की सभी ऊंचाइयों पर विद्यमान होती है, परंतु इसका सांद्रण, सर्वाधिक सांद्रण आप देखेंगे 10 से 50 किलोमीटर की ऊंचाई तक सबसे ज्यादा ये देखने को मिलेगी। और इस मंडल में 10 से 50 किलोमीटर में भी इसका अधिकतम सांद्रण 12 से 35 किलोमीटर की ऊंचाई के बीच आप लोगों को देखने को मिलेगी। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा इसमें, ठीक है। और फिर आप देखेंगे कि इस तरह ओजोन का सर्वाधिक सांद्रण समताल, समताप मंडल में देखने को मिलेगा। कहाँ? समताप मंडल में। तो ये भी आप लोगों को मालूम होना चाहिए, समताप मंडल आप लोग पढ़ते हैं ना, उसी की बात हो रही है। और इसी कारण इसे समताप मंडलीय ओजोन भी कहते हैं आप लोग, ठीक है। सबसे ज्यादा समताप मंडल में देखने को मिलेगी और इसी कारण से इसे समताप मंडलीय ओजोन कहते हैं। ओजोन एक अस्थिर गैस है क्योंकि इसका निर्माण और विनाश होता रहता है। 80 से 100 किलोमीटर की ऊंचाई पर वायुमंडल की में पराबैंगनी विकिरण या यानी या फिर तड़ित झंझा के दौरान के दौरान आप देखेंगे कि दौरान विद्युत विसर्जन के कारण ऑक्सीजन के अणुओं का विखंडन या अलगाव निम्न रूप में संपादित होता है। O2 आप देखेंगे ऑक्सीजन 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 दो अलग-अलग अणुओं या फिर एटम में टूट जाती है।
और ये टूटे या अलग हुए ऑक्सीजन एटम आप देखें पुनः ऑक्सीजन के अणुओं ओ ओ टू से मिल जाते हैं और जिस कारण ओजोन ओ थ्री का निर्माण होता है। ओ टू प्लस ओ, आप इस तरह से आप देखेंगे ओजोन का निर्माण हो जाएंगे। तीन ऑक्सीजन मिलेंगे, ओजोन बन जाएगा। एम ऑक्सीजन के अणुओं ओ टू का तथा एकल का अणु या एटम है के टकराव से उत्पन्न ऊर्जा और मोमेंटम को इंगित करता है। और याद रहे अधिकांश ओजोन का निर्माण उष्ण और उपोष्ण उपोष्ण कटिबंधीय क्षेत्र में आप लोगों को देखने को मिलेगा, क्षेत्रों में के वायुमंडल में होता है। और ओजोन के कुछ भाग का ऊपरी वायुमंडल में पवन संचार द्वारा उच्च अक्षांशों की ओर परिवहन एवं स्थानांतरण हो जाता है। और याद रहे ओजोन के एक एटम वाली ऑक्सीजन के टकराव के कारण ओजोन का निम्न रूप में पुनः ऑक्सीजन में रूपांतरण हो जाता है। देखिए ओजोन हो गई, फिर इस तरह से आप देखें ओ टू प्लस ऑक्सीजन, इस प्रक्रिया को ओजोन विनाश या फिर क्या कहते हैं, क्षरण कहते हैं, ठीक है। और फिर आप देखें वायुमंडल में ओजोन की उपस्थिति पादप एवं जंतु जगत के लिए सामान्य रूप से परंतु मनुष्य के लिए मुख्य रूप से अत्यधिक महत्वपूर्ण होती है, क्योंकि यह जीवमंडलीय पारिस्थितिक तंत्र में मानव सहित समस्त जीवधारियों के लिए सौरिक पराविकिरण पराबैंगनी विकिरणों से बचाने के लिए रक्षा कवच का काम करती है। और इसी कारण से ओजोन परत को पृथ्वी की छतरी भी कहा जाता है। एक क्वेश्चन भी पूछ लेगा कि पृथ्वी की छत किस, पृथ्वी की जीवन रक्षा, पृथ्वी की छतरी किसे कहते हैं, तो ओजोन परत को, और इसे जीवन रक्षक परत भी कहते हैं ओजोन को। और वास्तव में ओजोन परत सौरिक पराबैंगनी किरणों को सोख लेती है और उन्हें इस प्रकार पृथ्वी सतह तक नहीं पहुंचने देते हैं और पृथ्वी को अत्यधिक गर्म होने से बचाती हैं। ओजोन केवल उन्हें सौरिक विकिरण तरंगों को धरातल तक पहुंचने देती है जो जीवमंडल में मानव रहे सहित सभी जीवों के लिए लाभकारी होती है। ओजोन परत में किसी तरह के परिवर्तन होने से उसका उनका संतुलन बिगड़ जाएगा और जो जैवमंडल जीवमंडल में जीवधारियों के लिए अत्यधिक हानिकारक होती है। फिर आप देखें उन्नीस सौ सतासी के बाद से ओजोन के क्षरण को लेकर विश्व समुदाय में काफी हो हल्ला प्रारंभ हो गया और ओजोन क्षरण की प्रक्रिया का ऊपर उल्लेख किया गया है। ओजोन क्षरण के लिए उत्तरदायी तत्वों में क्लोरोफ्लोरोकार्बन, हेलेंस, नाइट्रोजन ऑक्साइड अधिक प्रमुख होते हैं। आप लोगों से पूछ लेगा कि ओजोन क्षरण के लिए सबसे ज्यादा उत्तरदायी तत्व कौन सा है? Chlorofluorocarbon chlorofluorocarbon. Carbon dioxide CO2 का एक प्रमुख परिवर्तनशील गैस है जिसका वायुमंडल गैस के संगठन में 0.03% का योगदान है। गैसीय कार्बन की दो प्रमुख भूमिका है। कार्बन डाइऑक्साइड प्रकाश संश्लेषण में सहायक होता है और जिसके अंतर्गत स्वपोषित एवं प्रकाश पोषी हरे पौधे सूर्य के प्रकाश के माध्यम से ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और कार्बन डाइऑक्साइड को सम्मिलित करके जैविक पदार्थ अर्थात कार्बोहाइड्रेट का निर्माण करते हैं। और वायुमंडलीय कार्बन डाइऑक्साइड प्रवेशी सौरिक विकिरण तरंगों के लिए पारदर्शी होती है, परंतु बहिर् बहिर्गामी पार्थिव विकिरण के लिए अपारदर्शी अथवा अर्थात अवरोधक होती है। और इस तरह से आप देखिए कार्बन डाइऑक्साइड पृथ्वी से होने वाले बहिर्गामी विकिरण को पृथ्वी की ओर पुनः वापस लौटा देती है और जिस कारण हरित गृह प्रभाव में वृद्धि होती है।
और जिस कारण धरातल के तापमान में वृद्धि से होने से भूमंडलीय ऊष्मन का खतरा उत्पन्न हो गया है। और मनुष्य के आर्थिक क्रियाकलापों या अर्थात जीवाश्म ईंधनों का जलावन, लकड़ी उपलों का जलावन, दहन, निर्वनीकरण आदि द्वारा कार्बन डाइऑक्साइड के उत्सर्जन में निरंतर वृद्धि के कारण वायुमंडल में CO2 का सांद्रण लगातार बढ़ता जा रहा है और जिससे स्थानीय और प्रादेशिक स्तर से लेकर विश्व स्तर तक जलवायु परिवर्तन की समस्या उत्पन्न हो गई है इसमें। तो ये भी आपको देखने को मिलेगा। वायुमंडल का संगठन में इसमें आप देखेंगे गैसें, स्थायी गैसें N2 हो गया, O2 हो गया, AR हो गया, H, H two O three, H E देखने को मिलेगा। अस्थायी गैसों में आप देखिए CO2 हो गया, जलवाष्प हो गया, धूल के कण अर्थात आर्द्रताग्राही या नाभिक हो गया। फिर आप देखेंगे एरोसेल, एरोसॉल वायुमंडल में निलंबित कणिकीय पदार्थों तथा तरल बूंदों को सम्मिलित रूप से एरोसॉल कहते हैं और इसके अंतर्गत ज्वालामुखी उद्भेदन के समय निस-, निस्सृत धूल एवं राख के कणों, जुते हुए खेतों से उड़ा उड़ाए गए धूल कणों, रेगिस्तानों से उड़ाए गए रेत कणों, चट्टानों के यांत्रिक अपक्षय से प्राप्त शैल कणों, सागरीय सतह से निकले नमक कणों और उल्का कणों, जैविक पदार्थ, बैक्टीरिया, पराग, बीज आदि, धुआं एवं कालिक आदि को सम्मिलित किया जाता है। इसमें वास्तव में एरोसेल भी वायुमंडल के परिवर्तनशील तत्व हैं और वायुमंडल में बढ़ती ऊंचाई के साथ कणिकीय पदार्थ की मात्रा तेजी से घटती है और वायुमंडल में प्रति घन सेंटीमीटर में कणिकीय पदार्थों का मात्रा सौवां भाग और से कई मिलियन भाग तक पाई जाती है। एरोसॉल का सर्वाधिक सांद्रण निचले वायुमंडल में पाया जाता है। ऊपरी वायुमंडल में एरोसॉल की प्राप्ति उल्काओं के विघटन, विस्फोटक ज्वालामुखी उद्भेदन, नाभिकीय विस्फोट, प्रचंड धूल भरी आंधियों से आदि से प्राप्त होता है। और अधिकांश ठोस कणीय कणिकीय पदार्थ वायुमंडल में निलंबित अर्थात लटके रहते हैं। इन ठोस कणों द्वारा सूर्य से आने वाली लघु तरंग विद्युत चुम्बकीय विकिरण के का परिणात्मक विकिरण होता है और जिसमें जिससे कई नयनाभिराम रंगों का आविर्भाव होता है, अर्थात सूर्योदय एवं सूर्यास्त के समय लाल एवं नारंगी रंगों का उत्पन्न होना। और इसी में आप देखें, इसी तरह से आप देखेंगे, इसी तरह से वर्णात्मक विकिरण के कारण आकाश नीला दिखाई दे पड़ता है। और वायुमंडल में व्याप्त जल बाष्प कण और कतिपय एरोसॉल सौरिक विकिरण के कुछ भाग का अवशोषण कर लेते हैं और कुछ भाग का प्रत्यावर्तन कर देते हैं। और कतिपय ठोस कण मुख्य रूप से नमक के कण आर्द्रता ग्राही नाभिक के कार्य करते हैं और जिस कारण जल सीकर, कोहरा, बादल आदि का निर्माण होता है और विभिन्न प्रकार के संघनन एवं वर्षा का आविर्भाव होता है। नगरों के ऊपर व्याप्त धुएं का संबंध जब सल्फर डाइऑक्साइड से होता है तो जहरीली नगरीय कोहरे का निर्माण होता है। उपयुक्त विवरण से यह स्पष्ट हो गया है कि वायुमंडल में उपस्थित ठोस कणों के कारण मौसम की दशाओं में विविधता का सूत्रपात होता है। फिर आप देखते हैं जलवाष्प होता है इसमें, और यद्यपि जलवाष्प की गणना वायुमंडलीय गैसों के अंतर्गत ही की जाती है, परंतु इसकी अलग से विवेचना इसलिए आवश्यक है क्योंकि यह वायुमंडल का एक महत्वपूर्ण घटक है और इसके कारण संघनन वर्षण के विभिन्न रूप और प्रकार हैं। कोहरा हो गया, पाला हो गया, ओस हो गया, ओला हो गया, हिमपात हो गया, जल वर्षा आदि हो गया, संभव हो पाता है। वास्तव में जलवाष्प जल का गैसीय रूप होता है और वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा में अधिकाधिक स्थानिक एवं कालिक भिन्नता होती है। क्षैतिज रूप से जलवाष्प की मात्रा ध्रुवों से भूमध्य रेखा की ओर बढ़ती जाती है। आर्द्र उष्णीय कटिबंध क्षेत्रों में आप देखें 50 डिग्री से सत्रह सत्तर डिग्री अक्षांशों पर धरातलीय धरातलीय हवा में जलवाष्प की मात्रा क्रमशः दो दशमलव छह प्रतिशत, जीरो दशमलव नौ प्रतिशत और जीरो दशमलव दो प्रतिशत रहती है। और वायुमंडल में ऊंचाई के साथ भी जलवाष्प की मात्रा घटती है और जलवाष्प प्राथमिक हरित गृह गैस भी होती है क्योंकि प्रवेशी सौरिक विकिरण के कुछ अंश का अवशोषण कर लेती है, परंतु पृथ्वी से होने वाले विकिरण के अधिकांश भाग का अवशोषण करती है। इस तरह यह पृथ्वी की सतह को गर्म भी रखती है। और वायुमंडलीय सकल जलवाष्प का 90 प्रतिशत से अधिक भाग वायुमंडल में आप देखिए पांच किलोमीटर पांच किलोमीटर की ऊंचाई तक आप लोगों को देखने को मिलेगा। यदि एक ही समय में वायुमंडल की समस्त जलवाष्प का एक साथ संघनन कर दिया जाए तो पृथ्वी के चारों तरफ उसकी सतह पर 2.5 सेंटीमीटर मोटी जल की सतह का निर्माण हो जाएगा। और वायुमंडल में स्थित जलवाष्प की यह न्यून मात्रा भी विभिन्न प्रकार के मौसम की घटनाओं के घट, घटित होने के लिए समर्थ होती है। तो ये वायुमंडल का संगठन हो गया। अब इसमें कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट आपको मुझे लगता है कि वनडे एग्जाम के लिए, प्रीलिम्स के लिए बता देता हूँ। ये तो किताबी भाषा देख ली है और मुझे लगता है कि आप लोगों को समझ में भी आ गया होगा अगर आप लोगों का बेस मजबूत आ गया, NCERT पढ़ी होगी। तो आप देखेंगे कि गैसों की परतें जो पृथ्वी की को चारों ओर से घेरती हैं उसे आप लोग वायुमंडल कहते हैं। ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड इसमें आप लोगों को देखने को मिलती है। वायुमंडल का निन्यानवे प्रतिशत भाग सिर्फ बत्तीस किलोमीटर तक सीमित है, ये भी आप लोगों को याद रखना चाहिए। और वायुमंडल को तापमान और अन्य घटकों के आधार पर पांच परतों में बांटते हैं। इनमें आप देखते हैं कि क्षोभ मंडल हो गया, समताप मंडल हो गया, मध्य मंडल हो गया, आयन मंडल हो गया, बहिर्मंडल हो गया। ठीक है, आगे हम लोग इसके बारे में और अच्छे से पढ़ेंगे। और क्षोभ मंडल की बात करें तो वायुमंडल की सबसे महत्वपूर्ण परत है। इसकी ऊंचाई ध्रुवों पर आठ किलोमीटर और विषुवत रेखा पर आप देखें अठारह किलोमीटर होती है। और इस हम इसी क्षोभ मंडल में मौजूद वायु में श्वास लेते हैं। मौसम की लगभग सभी घटनाएं आप देखें क्षोभ मंडल में ही देखने को मिलती हैं, चाहे वर्षा हो, कोहरा हो, ओलावृष्टि हो, इसी में आपको देखने को मिलेगा। ठीक है, और फिर समताप मंडल रहता है। क्षोभ मंडल के ऊपर का भाग समताप मंडल कहते हैं और समताप मंडल 18 से 32 किलोमीटर की ऊंचाई तक रहता है और यह परत बादलों, मौसम संबंधी घटनाओं से लगभग मुक्त रहता है। और इसलिए आप देखते हैं कि समताप मंडल में ही आपको जो हवाई जहाज उड़ते हैं ना, उनके लिए आदर्श परिस्थिति रहती है वहाँ। ठीक है, और समताप मंडल की एक महत्वपूर्ण विशेषता यह भी है कि ओजोन गैस की परत भी यहीं देखने को मिलेगा। फिर आप देखते हैं मध्य मंडल होता है, यह समताप मंडल के ठीक ऊपर 60 किलोमीटर की ऊंचाई तक फैला हुआ है। अंतरिक्ष से प्रवेश करने वाले उल्कापिंड इस परत में आने पर जल जाते हैं। फिर आप देखते हैं उससे ऊपर आप देखेंगे आयन मंडल हो गया।
और यह 60 से आप देखेंगे 640 किलोमीटर तक फैला हुआ है। रेडियो संचार के लिए इस परत का उपयोग किया जाता है, तो ये भी आप लोग। फिर आप देखते हैं वायुमंडल, वायुमंडल की सबसे ऊपरी परत है जो 640 किलोमीटर से ऊपर देखने को मिलेगा। यह वायु की पतली परत होती है। हल्की गैसें जैसे हीलियम, हाइड्रोजन यहीं से अंतरिक्ष में तैरती रहती हैं, तो ये भी आप लोगों को मालूम रहना चाहिए इनके बारे में, ठीक है। अगली क्लास में हम लोग क्या करेंगे, एक इसी में एक चैप्टर आप देखेंगे, अगला चैप्टर पढ़ेंगे, वायुमंडल की संरचना के बारे में बात करेंगे, ठीक है। आपका कोई सवाल हो, मेरे लिए सुझाव हो तो आप लोग भेज सकते हैं।